ब्रह्मोस मिसाइल आसियान के विशिष्ट आर्थिक क्षेत्रों की सुरक्षा के लिए बिल्कुल उपयुक्त दक्षिण पूर्व एशियाई देशों को ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के लिए प्रमुख बाजार के रूप में देखा जाता है। ब्रह्मोस एरोस्पेस के सीईओ और प्रबंध निदेशक अतुल दिनाकर राणे ने स्पुतनिक भारत को एक साक्षात्कार में यह बताया। अतुल दिनाकर राणे ने कहा है कि ब्रह्मोस मिसाइल, जिसे वर्तमान में विश्व की सबसे तेज मिसाइल के रूप में जाना जाता है, आसियान के लिए बिल्कुल उपयुक्त है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे आसियान देश अपने विशिष्ट आर्थिक क्षेत्रों ईजेड की रक्षा कर सकते हैं। राणे ने कहा, ब्रह्मोस कई समुद्री देशों के ईजेड की सुरक्षा के लिए एक शक्तिशाली निवारक प्रणाली के रूप में कार्य कर सकता है। यह सटीक मारक क्षमता का हथियार है जो सस्ता और अत्यधिक प्रभावी है। इसे मिसाइल विध्वंसक और फ्रिगेट जैसे अग्रिम पंक्ति के युद्धपोतों पर लगाया जा सकता है। सीईओ ने अपनी बात में जोड़ते हुए कहा कि ब्रह्मोस तटीय और गहरे समुद्र में युद्ध अभियानों के लिए एक शक्तिशाली हथियार बन गया है। दक्षिण चीन सागर, जिसकी सीमा चीन, वियतनाम, फिलीपींस, मलेशिया और ब्रुनेई से लगती है, परस्पर विरोधी समुद्री दावों के कारण बीजिंग और दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के मध्य विवादों का गवाह रहा है। BrahMos aerospace supersonic cruise missile के निर्यात के लिए विश्व भर के कई देशों के साथ बातचीत कर रहा है। उन्होंने कहा कि आने वाले महीनों में भारत रूस संयुक्त उद्यम के लिए और अधिक विदेशी ऑर्डर मिल सकते हैं। उन्होंने खुलासा किया, चाहे एशिया हो, अफ्रीका या दक्षिण अमेरिका, कई देशों ने ब्रह्मोस मिसाइल खरीदने की इच्छा व्यक्त की है। ब्रह्मोस मिसाइल भारतीय रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ और रूस की एनपीओ मशीनोस्ट्रोएनिया एनपीओएम द्वारा मिलकर विकसित की गई है। इसे हवा, जमीन, समुद्र और पानी के नीचे के प्लेटफार्मों से लॉन्च किया जा सकता है। आने वाले समय में बाजार में ब्रह्मोस का दबदबा बना रहेगा। भारत रूस संयुक्त उद्यम इकाई ब्रह्मोस एरोस्पेस द्वारा विकसित ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का वर्तमान संस्करण कम से कम एक दशक तक वैश्विक बाजार में नेता बना रहेगा। राणे ने कहा, हमें आने वाले वर्षों में प्रौद्योगिकी के मामले में ब्रह्मोस के करीब कोई अन्य मिसाइल नहीं दिखती है। भारतीय वैज्ञानिक ने बताया कि इसकी गति, उच्च सटीकता और विनाशकारी मारक क्षमता के लिए ब्रह्मोस को विश्व की सबसे तेज और सबसे घातक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल माना जाता है। ब्रह्मोस मिसाइल की अगली पीढ़ी ब्रह्मोस एनजी की तकनीकी विशेषताएं और भी उत्तम होंगी। अपनी उच्च गति, गतिशीलता और अन्य उन्नत विशेषताओं के साथ यह नया हथियार आज और कल के युद्ध क्षेत्रों में सटीक मारक क्षमता को फिर से परिभाषित करेगा। हम इस नई मिसाइल का एक प्रोटोटाइप का प्रदर्शन करने और शीघ्र ही इसका परीक्षण करने की योजना बना रहे हैं। आने वाले दशकों और उसके बाद ब्रह्मोस एनजी की कोई प्रतिस्पर्धी मिसाइल नहीं होगी। राणे ने कहा कि ब्रह्मोस एनजी का परीक्षण आने वाले वर्षों में भारतीय वायुसेना आईएएफ के सुखोई 30 एमकेआई लड़ाकू विमानों से किया जाएगा।
वर्तमान में सुखोई तीस विमान हथियार का वर्तमान संस्करण ब्रह्मोस ए मिसाइल से लैस हैं। सीईओ ने कहा, जैसे ही हम सुखोई से इसे एकीकृत और इसका परीक्षण करने में सफल हो जाएंगे तो हम ग्राहक, भारतीय वायुसेना की इच्छानुसार एलसीए तेजस और अन्य प्लेटफार्मों पर ब्रह्मोस एनजी को एकीकृत करेंगे। हाइपरसोनिक ब्रह्मोस रडार पर है। राणे ने साक्षात्कार के दौरान यह भी खुलासा किया कि हाइपरसोनिक ब्रह्मोस मिसाइल कंपनी के रडार पर थी। उन्होंने कहा, भारत और रूस समेत कई देश हाइपरसोनिक मिसाइलों पर कार्य कर रहे हैं। डीआरडीओ इस तकनीक पर काम कर रहा है। हाइपरसोनिक ब्रह्मोस निश्चित रूप से हमारे रडार पर है। उन्होंने कहा कि डीआरडीओ और एनपीओएम भविष्य में हाइपरसोनिक मिसाइलों का संयुक्त विकास कर सकते हैं। दोस्तों, ऐसी और भी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।